हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक बनाता है जो दूसरों के अधिकारों को हर्तना चाहते हैं अजय श्री कृष्ण तो अब शांती की भाशा की जगा युद की भाशा बोल रहे हैं ये दूद की मर्यादाओं का उलंगन है ये जीजा श्री को हमारे विरुद भरका कर हमें बंदी बनवाना चाहते हैं हां अरे ये क्या मुझे बंदी बनाएगा मैं ही इसे बंदी बनाऊंगा है है द्वारी का धिश है कि मैं एक पिता हूं आपको समझा नहीं सब्ता कि एक पिता की विवस्ता क्या होती है परंतों आप पांड़मों के भी तो जेश्ट पिता श्री हैं आप उनके विरुद्ध कैसे जा सकते हैं? पंडवो सुयम आपको आज भी अपने पिता समान मानते हैं. परिम प्रतापी युधिश्ठित और उसके अनुजूने आपको और कुरुकुल के सारे जेश्ठों को अपना आधरनी प्रणाम भेजाएं. मुझसे याचना की है कि उनके प्रती मैं आप सब जेश्ठों से आशिरवाद करण करूँ। महराज, बताइए, बताइए मैं उन्हें आशिरवाद में क्या ले जा कर दूँ। क्या कहे दूं कि आपने उनके प्रेम, इसमिये, आदर और शद्धा को ठोकर मार दे। हाँ, हाँ, अवश्य कह दीजे। हमें उनके इसने, उनके प्रेम, उनके आदर और शद्धा की कोई अवश्यक्ता नहीं। जाये द्वार का दीश, जाये। जाकर कहिए उन पाचों पाखंडियों से कि इंद्रप्रस्त मैंने जीता है, मैंने। यदि उनकायरों को इंद्रप्रस्त चाहिए, तो जीत ले जाए युद्ध भूमी पर। वे आपके लाक कहने पर भी पाण्डियों को इंद्रप्रस्त वापस नहीं लोटाऊंगा। क्योंकि इंद्रप्रस्त मेरा है मेरा और केवल मेरा ही रहेगा। महराज, रोकिये। दुर्योधन की इस हट को रोकिये। कहीं ऐसा नहो कि आपका ये पुत्र अपने जूटे मान, गुमान और हट के लिए विनाश के उस भयानक जंगल में भटक जाए, जहां से निकलने का कोई रास्ता नहोए। पुर्योधन का पांडवों के प्रतिये द्वेश, ये हटीला सुभाओ, स्वयम अपने विनाश के द्वार को खटखटा रहा है। युद्ध का नियुता दे रहा है। और यदि ये युद्ध हुआ, तो इसमें केवल तुर्योधन कहें नहीं, संपून कौर्वों का विनाश होगा। और इस विनाश का उत्तरदायत आप पर होगा महराज आप पर। द्वार कदीश, आप हमारे आदर में हैं, पर उसका अर्थ ये नहीं कि आप शांती दूद बनकर महराज को भड़काएं, उनको युद्ध की धमकी दें। ये में कदापी सेह नहीं सकता। आपकी भलाई और आदर इसी में है कि आप उन पांडों की गुन गाथा का गान बन करके चुप चाप बैठे रहिए। दुर्योधन, अपनी जीवा को लगान दो, और शत्यों सुन्दा सीखो। तो अरिका धीश के प्रती, ऐसे अप्शब्द शुभा नहीं देते। भग्वान के प्रकॉप से डरो, पिता मां। डरते वो हैं जो कायर होते हैं। मैं किसी के प्रकॉप से नहीं डरता, क्यूंके दुर्योधन चौयम एक प्रकॉप है। ठीक कहा दुर्योधन तुमने, तुम एक प्रकॉप हो। और अब यही प्रकॉप बिजली बन कर हस्तनपुर पर केरने वाला है। महराज तुर्योधन के ये कटीले और विशैले शब्द एक अनावश्यक युद्ध को अनिवार रिकर रहे हैं महराज धर्म राज युदिश्टिर ने अपने शांती संदेश में ये भी कहा था कि यदि महराज धितराष्ट अपने पुत्रों के हां तो लाचार होकर हमें हमारा राज्जी न लटा सके तो उने कौर्वों की इस भरी सभा में अधिक लज्जित ना कीजिएगा उनकी विवश्टा का प्रदर्श्र ना कीजिएगा उनसे पांड़ों के इंद प्रेस्त के बदले पांच भाईयों के लिए केवल पांच गाउ ही मांग लीजिएगा वो पांच गाउ पाकर ही संतुष्ट हो जाएंगे मैं उन भिकारियों को पाज गाउ तो क्या सुई की नोक के बराबर भी जमीन नहीं दूँगा ये मिरा अंतिम और अटल मिलनाए है है मधसुदन मेरे मन में प्रिय पांड़मों के प्रती कोई पाप भावना नहीं है मैं आज भी उन्हें उतना ही प्रेम करता हूं जितना कि अपने पुत्रों को करता हूं हे जनारदन तुम तो सब जानते हो मेरा शरीर अवश्य इस राजशिंधासंग पर बैठा है परंतु मेरी आत्मा को किसी ने संबंधों के प्रेम जाल में फंसा कर किसी अंधेरे कारागार में बंदी बना लिया है मैं संबंध में व्युश्ष हूं मैं व्युश्ष हूँ मैं कुछ नहीं कर सकता महराज धित्राष्ट आप अपनी विवश्टा का दुख्रा रोकर अपने कर्तव्य से मूह नहीं मौर सकते उससे भाग नहीं सकते आप राजा है राजा और राजा किसी के आधीन नहीं होता और ना ही किसी का बंदी होता है बलकि वो उनको बंदी बनाता है जो दूसरों के अधिकारों को हर्तना चाहते हैं भाजे, श्री कृष्ण तो अब शांती की भाषा की जगा युद्र की भाषा बोल रहे हैं ये दूद की मर्यादाओं का उलंगन है ये जीजा श्री को हमारे विरुद भरका कर हमें बंदी बनवाना चाहते हैं अरे ये क्या मुझे बंदी बनाएगा मैं ही इसे बंदी बनाओंगा कर्ण, बंदी बना लो इस पक्षपाती दूद को साथा, किसी ने भी दूर कादीश की तरफ एक कदम बढ़ाने का साहस किया तो यहीं इसी दर्बार में सरों का ढेर लगा दूँगा साथ दिक्रों, पैठो आओ, आओ दुर्योधन, आओ कर्ण, उझे बंदी बना लो पाले किसम ल currently सेप्स हंूर ऑार कर्ण मु ाय привें आरनौ्स चूर्वति पतुर्व ततततत वाध के लिगता लो आरनौर्वशन, के समये इसस मूँए चलो सब्टिके